आज शानू खुशी को मैंने सिर्फ एक एक डब्बा दिया है, तो ये केस घर पे ही रहेगा। They'll be back soon ना। आज है इनका first exam. All the very best.
Thank you mamma.
All the very best Khushu.
Thank you mamma.
चलो। Hello everyone, welcome back to my channel. और कैसे हो आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे, सेहतमंद होंगे, खुशहाल होंगे, अपना अच्छी तरह से ध्यान रख रहे होंगे। और हम सब भी बस बहुत अच्छे से हैं। सानवी खुशी के एग्ज़ाम्स शुरू हो चुके हैं, उनके फाइनल एग्ज़ाम्स हैं, तो बस वो लोग जा रहे हैं स्कूल। और उनको मैं लंच बॉक्स भी देती हूँ क्योंकि उनके स्कूल में एक ब्रेक होता है, रिसेस के बाद रिविजन पीरियड होता है।
और ये देखिए, I just made my chappal new like मैंने इनको पूरा साफ़ कर लिया है। आ, ये क्योंकि रबर के ही हैं तो ये इजीली वेट वाइप से क्लीन हो जाते हैं। बट आपके चप्पल किस मटेरियल का बना है ना, डिपेंडिंग ऑन that आप उसे वेट वाइप से आ, या तो ऑयल से या तो वाटर से क्लीन करते रहिए। लुक एट it, इसका सब डस्ट एंड ऑल चला गया है। बाय the way, ये बहुत लोगों को अच्छी लगी थी जब मैंने ख़रीदी थी। ये मैंने लिया था इंक फाइव से।
We all know कि मेजॉरिटी ऑफ जो स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम्स होती हैं वो होती हैं because of clogged pores. इसलिए तो कहा जाता है कि रात में सोने से पहले चाहे आप कितने भी थके हों, दो मिनट निकाल के फेस वॉश ज़रूर कीजिए, आपका मेकअप ज़रूर रिमूव कीजिए, because फिर वो जो मेकअप है ना वो आपके पोर्स को क्लॉग्ड कर देता है। दिन में दो बार फेस वॉश करना भी इसलिए ज़रूरी है। क्लॉग्ड पोर की वजह से है ना स्किन पे डेड सेल्स का बिल्डअप बढ़ जाता है और इसकी वजह से बहुत सारे स्किन प्रॉब्लम्स इंक्लूडिंग एक्ने हो जाते हैं। और यूँ तो मार्केट में बहुत सारे प्रोडक्ट्स अवेलेबल हैं, but most of them works only surface level, surface level पर एक्सफोलिएट करने का काम करते हैं। They fail to tackle the problem from its root. और आपके क्लॉग्ड पोर्स एंड एक्ने की समस्या को दूर करने के लिए The Derma Co's two percent B H A exfoliant solution could be your new B F F. The Derma Co's two percent B H A exfoliating solution, which is by the way fragrance free product, exfoliates dead skin cells and accelerates skin renewal while it clears the pore for a more even skin texture. और इस प्रोडक्ट का हीरो इंग्रेडिएंट है salicylic acid, which is a form of B H A जो एक्सप्लिसिटली एनलार्ज पोर्स को टारगेट करता है। It works on acne breakouts, blackheads to make skin healthy and very clear. और इसको इस्तेमाल करना है बेहद ही आसान। Always start with a clear face and for that you can use The Derma Co's A H A B H A cleanser concentrate. It is a daily cleanser that gently exfoliates. It is formulated with salicylic, malic and lactic acid to give you clean and clear skin. ये ना सिर्फ जेंटली एक्सफोलिएट करता है स्किन को but also control sebum production. And once you are done with cleaning your face, उसके बाद आप इस्तेमाल कर सकते हैं ये सोल्यूशन ऑन your skin. और ये सोल्यूशन आता है इस तरह की बॉटल में विद अ पंप फार्मूला। इसकी वजह से application becomes so easy. Just pour the solution on your hand, gently dab on your face, neck and other affected areas. Use daily at night for best results. और ये क्लेंजर एंड this solution आप इन दोनों को एवरीडे बेसिस पे इस्तेमाल कर सकते हैं। ध्यान रखने वाली बात यह है कि अगर आप सुबह के टाइम में ये एक्सफोलिएंट इस्तेमाल कर रहे हैं तो make sure when you are stepping out in the sun you Are using a broad spectrum sunscreen. और ना सिर्फ बाहर जाने के लिए ही, जब कभी भी आप कोई ऐसे प्रोडक्ट्स इस्तेमाल कर रहे हैं आपके स्किन पर जो एक्टिव बेस्ड है ना, तो ज़रूर से ब्रॉड स्पेक्ट्रम सनस्क्रीन इस्तेमाल कीजिए, चाहे आप घर में ही क्यों ना रह रहे हों। ऑल्सो मैं आपको बताना चाहूँगी, The Derma Co products are designed by experienced dermatologist, so they are quite safe and effective to use on your skin. Having said so, I would strongly recommend a patch test before you start using any new skin care. और अगर आप इन प्रोडक्ट्स में इंटरेस्टेड हैं तो इस्तेमाल कीजिएगा मेरा discount code which is neelam2022। इसका इस्तेमाल करने से मिलेगा आपको 20% का discount on your order at The Derma Co dot com. और ये सभी प्रोडक्ट्स Flipkart, Amazon और नाइका पर भी अवेलेबल हैं, but without the discount code. सारे ही बाइंग लिंक्स मैंने रख दिए हैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप इंटरेस्टेड हैं तो चेक ज़रूर कीजिएगा।
और है ना, दो चार दिन से शर्मा जी मुझे बोल रहे हैं कि उनको matar paneer खाने का मन है। paneer तो मिल जाता है पूरे साल, बट मटर इसके बाद फिर फ्रोज़न ही मिलेगी, सीज़न चला जाएगा तो ये जो सीज़न की मीठी मीठी मटर रहती है फ्रेश वाली, वो नहीं मिलेगी। तो मैंने, मैं उनको बोल रही थी हाँ बनाती हूँ कल परसों में, टाले जा रही थी मैं। तो मैं है ना कल परसों गई थी मार्केट, तो मैं वहाँ से लेकर आई थी भिंडी। और भिंडी खुशी को बहुत ज़्यादा पसंद है, मतलब वो इतना ज़्यादा भिंडी चाव से खाती है कि कोई भी किसी के भी हाथ का भिंडी हो ना, वो टेस्ट ज़रूर करती है कि कैसा बना है, इतना उसे भिंडी पसंद है। तो हम लोग उसे मिन्नी गर्ल बोलते थे जब वो छोटी सी बच्ची थी, हमेशा से वो भिंडी की फ़ैन रही है। तो शर्मा जी को खाना है matar paneer, खुशी को खाना है भिंडी, भिंडी है भी मेरे पास। और शानू ने मुझे कोई फरमाइश नहीं करी, बट मेरे दिल में ऐसा आइडिया आया कि चलिए मैं आपके साथ एक थाली की recipe शेयर करती हूँ। बहुत वक्त हुआ मैंने कोई थाली की recipe भी शेयर नहीं की। एक ऐसी थाली जो आप आपके गेस्ट के लिए बना सकें, जो फटाफट भी बन जाए और जिसमें अच्छा वैरायटी भी मिले। तो उस हिसाब से मैंने शानू की एक फ़ेवरेट चीज़ है जो इसमें इनकॉर्पोरेट की है, वो है Dahi bade. इंस्टेंट वाले बनाऊंगी मैं, और ये थाली आप ज़रूर से बनाइएगा। ये मेरे घर के जो तीनों शर्माज हैं उनको तो बहुत पसंद आई थी, उन सभी के डिमांडेड एंड फेवरेट कंपोनेंट्स जो थे इस थाली में। बट आप बनाएंगे ना तो आपको भी खाकर मज़ा आ जाएगा, और अगर गेस्ट के लिए बना रहे हैं तो वो भी खुश होकर जाएंगे। शुरुआत करेंगे चटनी बनाने से। तो मैंने यहाँ पे ले ली हैं कुछ एक हरी मिर्चें। ये हरी मिर्चें मॉडरेटली तीखी हैं, बहुत ज़्यादा तीखा नहीं है इतना, मतलब मिर्ची का जितना लाइट कलर रहता है उतनी वो कम तीखी रहती है। अगर डार्क डार्क ग्रीन रहता है ना भिंडी के कलर जैसी, तो वो बहुत तेज़ तीखी होती हैं। तो मैं यहाँ पे एक चटनी बना रही हूँ। तो मैंने डाला है यहाँ पे हरी मिर्ची काट के, थोड़ा सा कच्चा ही ज़ीरा ऐड कर दूँगी मैं यहाँ पे। यहाँ पे ऐड किया मैंने थोड़ा सा कच्चा ही सौंफ और फ्रेश धनिया। और ये जो चटनी मैं बना रही हूँ ये Dahi bade के हिसाब से बना रही हूँ, तो इसमें मैं लहसुन और अदरक वगैरह कुछ नहीं डालूँगी। तो आपको जैसी चटनी पसंद आती है वैसा आप डाल सकते हैं चटनी में। मैं वैसे लहसुन डालकर बनाती हूँ, बट क्योंकि मुझे ये चाहिए होगी Dahi bade में ना, इसलिए मैंने ये सब चीज़ें ओमिट कर दी हैं।
सादा नमक डालकर, थोड़ा पानी डाल करके मैंने इसको पीस लिया था एक बार और इसके बाद ढक्कन खोलकर ऐड किया है मैंने इसमें काला नमक और नींबू का रस। आप आंवला भी डाल सकते हैं और अभी गर्मियों में कच्ची कैरी अच्छी वाली आएगी तो वो भी डाल सकते हैं। बिल्कुल थोड़ी सी चीनी डालेंगे, मीठा नहीं कर रहे हैं इसको, थोड़ा सा सिर्फ फ्लेवर्स बैलेंस करने के लिए। और आपकी चटनी हो गई है तैयार। मेक श्योर कि चटनी जब आप बना रहे हैं तो ये किसी भी पॉइंट पे बहुत गर्म ना हो जाए। आप चाहें तो इसमें चिल्ड वाटर या बर्फ़ भी डाल सकते हैं। चटनी हो गई है रेडी, ये जाएगा फ्रिज के अंदर एंड आप इसे स्टोर कर सकते हो, बहुत सारी recipes में इस्तेमाल कर सकते हो। मेरा नमक ख़त्म हो गया था तो मैं नमक का जार फिल कर रही हूँ। इस बार मैं सेंधा नमक डाल रही हूँ। मैं नमक है ना रोटेट करके इस्तेमाल करती हूँ, पिंक सॉल्ट, सेंधा नमक एंड आयोडाइज सॉल्ट, तो तीनों का बारी बारी से नंबर आता है। मैं यहाँ पर तैयारी कर रही हूँ भिंडी की। मैंने भिंडी काट लिया है तो सोचा सबसे पहले उसी को छौंक देती हूँ। तो भिंडी के लिए मैंने ये दो प्याज ले लिए हैं और इसको भिंडी की तरह ही लंबा लंबा मैं काट रही हूँ। भिंडी में प्याज बहुत अच्छा लगता है और थोड़ा सा ज़्यादा भी डलता है, इससे उसको एक अच्छा टेस्ट एंड स्वीटनेस आती है। तो मैंने भिंडी के लिए पैन चढ़ाया, उससे पहले I thought कि चलो थोड़ा भुना जीरा पाउडर बना लेती हूँ, वो मुझे चाहिए होगा Dahi bade में। तो मैंने पैन में डाला है कच्चा नॉर्मल ज़ीरा, शाह ज़ीरा नहीं है ये, नॉर्मल ज़ीरा मैंने ऐड कर दिया है। इसको थोड़ा भून लेंगे, काला काला नहीं भूनना है, थोड़ा रेड रेड हो जाएगा, बस भूनिए और इसे रख दीजिए साइड में ठंडा होने के लिए। फिर बाद में हम इसको पीस लेंगे। और मैं पैन चढ़ा दूँगी वापस से और बनाऊँगी भिंडी ना। तो भिंडी मैं बना रही हूँ सरसों के तेल में, ज़्यादा करके सूखी सब्जियाँ मैं सरसों के तेल में बनाना पसंद करती हूँ, अच्छा टेस्ट आता है उससे। आपको सरसों का तेल नहीं खाया जाता है तो आप आपकी मर्ज़ी का तेल डालिएगा। मैंने ऐड किया है प्याज और प्याज के बाद ज़ीरा, क्योंकि भिंडी में काला काला ज़ीरा अच्छा नहीं लगता है। अब ये चीज़ें थोड़ा सा भूनेंगे लाइक थर्टी सेकेंड ओनली और ऐड कर देंगे तुरंत ही भिंडियाँ। और अभी भिंडी और प्याज साथ में मिला के थोड़ी देर भूनेंगे। हाँ, मैंने दो तीन हरी मिर्ची भी यहाँ डाल दी थी। बहुत लोग भिंडी में हरी मिर्ची पसंद नहीं करते तो ये ऑप्शनल है। मैंने लंबा लंबा काट के डाला था, अच्छी लगती है मुझे, मेरे घर में पसंद करते हैं। हालांकि वो मिर्ची नहीं खाएंगे, निकाल कर रख देंगे, बट इससे एक फ्लेवर आता है ना, उस तरह की भिंडी अच्छी लगती है। अच्छी तरह सारी चीज़ों को मिक्स कर लीजिए, बाकी कुछ नहीं मिलाएंगे। ढक्कन लगा के इसे फुल फ्लेम पे दो तीन मिनट पकाइए। मैंने एक दूसरे बर्तन में ले लिया है सूजी और ऐड करूँगी दही। कितना भी सूजी आप लीजिए उससे आधा से लेकर बराबर तक दही डालिएगा। दही अगर पतला पतला है तो बराबर डालें, गाढ़ा गाढ़ा है तो आधा डाल सकते हैं, जितना भी सूजी आपने लिया है। अच्छी तरह दोनों चीज़ों को मिला लीजिए, ज़रूरत लगती है तो थोड़ा पानी डालिए, थोड़ा नॉर्मल जैसा बैटर बनाइए, सख्त नहीं बनाना है। अब अच्छी तरह इसको मिक्स कर दीजिए और इसको ना ढक्कन लगा के रख देंगे साइड में सो that सूजी फूल जाए। अराउंड पंद्रह मिनट रखेंगे। यहाँ भिंडी देखिए अच्छी लाल लाल होने लगी है तो अच्छे से भुन गए। अब इसमें स्लाइम नहीं आएगा। अब करेंगे मसाले, हल्दी, मिर्ची, धनिया का पाउडर। धनिया पाउडर थोड़ा ज़्यादा जाता है भिंडी में और नमक भी यहीं पर मैं ऐड कर दूँगी। अच्छी तरह सारी चीज़ों को मिला लीजिए और अब इसको वापस से ढक्कन लगाकर दो चार मिनट जब तक कि भिंडी सॉफ्ट हो जाए कुक करेंगे। भिंडी आपने कैसा काटा है ना उस पर भी डिपेंड करता है कि भिंडी पकने में कितना टाइम लगेगा। ये इस तरह पतली पतली कटी हुई भिंडियाँ तो पाँच मिनट में बन भी जाती हैं। भिंडी तैयार हो चुकी है। लास्ट में मैं ऐड करनी इसमें थोड़ा सा आमचूर का पाउडर, बिल्कुल चुटकी भर गरम मसाला, दोनों चीज़ें डाल करके देखिएगा, अच्छा टेस्ट आता है भिंडी में। अब सारी चीज़ें अच्छी तरह मिला लीजिए, भिंडी अच्छे से कुक हो जाएगा, इसके बाद ही आमचूर डालिएगा। अच्छी तरह मिक्स कीजिए, देखिए कितनी ड्राई ड्राई बनी है, नो स्लाइमी एट ऑल। ढक्कन लगाए, दो मिनट स्लोवेस्ट फ्लेम पे इसे पका लीजिए। मीनवाइल जो ज़ीरा था वो ठंडा हो गया है, इसका मैं पाउडर बना लूँगी। बिल्कुल फाइन पाउडर बनाने की ज़रूरत नहीं है, ज़रा सा कोर्स रहेगा ना तो अच्छा लगता है, अच्छा टेक्सचर आता है इससे। और ये जो ज़ीरा है मैं एक साफ़ भरनी में भर भर लूँगी। थोड़ा सा अभी गर्म है ना तो ढक्कन नहीं लगाऊंगी, थोड़ा लिड लगा के ऐसा हल्का सा इसका मुंह खुला रख देंगे सो that अंदर स्टीम ना बन जाए। कुकर के अंदर लिया है मैंने ऑयल, डालेंगे थोड़ा सा मसाले, हरी इलायची, तेज़ पत्ता और दालचीनी। और इसके बाद मैंने दो ही प्याज थोड़े इस तरह बारीक बारीक काट लिए हैं। ज़ीरा डालूंगी मैं ऊपर से क्योंकि बन रहा है matar paneer और उसमें भी काला काला जला हुआ ज़ीरा अच्छा नहीं लगता। भुनने देंगे सारी चीज़ें। मीनवाइल थोड़ा सा जिंजर और गार्लिक नमक की सहायता से मैं फ्रेशली कूट लूँगी। Matar paneer बन रहा है तो paneer काट लेते हैं। और matar paneer में फ्राई किया हुआ और थोड़ा सा बड़ा बड़ा paneer अच्छा लगता है। एक ऐसी matar paneer की recipe मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ जो तुरंत बन जाती है, कम सामान इसमें लगता है और आप जब खाएंगे ना आप वाह वाह करेंगे। अभी जो मैं बना रही हूँ matar paneer, आप इसकी शक्ल देखकर ही कन्विंस हो जाएंगे कि ये अच्छा लगेगा खाने में। ब्लेंडिंग जार के अंदर मैंने तीन टमाटर ले लिए हैं क्योंकि मैंने दो प्याज लिए थे तो तीन टमाटर ले लेंगे और इसको बिना पानी के पीस लेंगे। यहाँ प्याज थोड़े भुन चुके हैं ना तो ऐड कर देंगे जो हमने जिंजर गार्लिक कूट कर रखा था वो, और अभी सारी चीज़ें भून लेंगे। Matar paneer में आपका प्याज थोड़ा अच्छा लाल भुना हुआ बहुत अच्छा टेस्ट देता है, इसमें कच्चा कच्चा प्याज मत रखिएगा। कश्मीरी लाल मिर्ची का पाउडर मैंने यहीं प्याज के साथ थोड़ी देर भून लिया है, इसके बाद टमाटर ऐड किए हैं। और अभी ये टमाटर का जो पानी है वो सुखाना है, इसको अच्छी तरह फुल फ्लेम पे मैं भूनने के लिए रख दूँगी। और अभी साइड में एक पैन में मैंने डाला है थोड़ा ऑयल और इसके अंदर डाल देंगे paneer. paneer अच्छा लाल लाल फुल फ्लेम पे जो है फ्राई कर लेना है। यहाँ टमाटर देखें ड्राई हो चुके हैं, अच्छे से भुन चुके हैं। ऐड करेंगे इसके अंदर थोड़ी सी चीनी, थोड़ा हल्दी मिर्ची धनिया का पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला और एक मेजर कंपोनेंट इस करी का वो है छोले मसाला। आप डाल करके देखिएगा, जो डायमेंशन आती है ना इससे टेस्ट में, that you will certainly like. अच्छी तरह सारी चीज़ें मिक्स कर लीजिए और ऊपर से एक चम्मच रेगुलर घर के चम्मच मैंने डाला है घी और इसके साथ ये ग्रेवी भूनिए। देखिए कलर का फ़र्क आप तुरंत देखेंगे, खुशबू और टेस्ट भी बहुत इन्हांस हो जाता है। मसाला अच्छी तरह भुनकर तैयार हो गया है, दानेदार हो गया है, ड्राई हो गया है। इसमें ये फ्रेश मटर हैं धुले हुए, ये ऐड कर दिए हैं मैंने। अब मटर और paneer का प्रोपोर्शन आप कितना भी रख सकते हैं, जैसा आपको दिल लगे अच्छा लगे उतना। मटर थोड़ी देर मसाले में भून लेंगे और इसके बाद फ्राई किए हुए paneer फटाफट से ऐड कर देंगे। ऑयल नहीं ऐड करना है, सिर्फ paneer paneer ऐड कीजिए। क्योंकि मैंने टाइम ऐसे मैनेज किया था कि जितने में मेरा मसाला तैयार हुआ इतने में ही paneer फ्राई हो गए हैं, तो मुझे इनको अलग से गर्म पानी में डालने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप पहले से paneer को फ्राई कर लेते हो तो फिर गर्म पानी में उसे डाल के रखिएगा, अदरवाइज़ वो सूखा हो जाएगा। paneer मैंने ऐड किया और इसके बाद जितना मुझे ग्रेवी चाहिए ना उस हिसाब से मैं यहाँ पर डाल दूँगी पानी और नमक, यानी कि सॉल्ट एंड वाटर कंसिस्टेंसी के हिसाब से आप अपने चॉइस से यहाँ पर डाल लीजिएगा। ज़्यादा गाढ़ा गाढ़ा पसंद करते हैं तो थोड़ा कम डालें पानी। और इसके बाद मैं इसको ढक्कन लगाकर पकाऊंगी। कुकर में matar paneer शानदार बनता है। दो से तीन सीटी ले लीजिए। यहाँ पर सूजी का मिक्सचर देखिए, इसे अच्छे खासे पंद्रह मिनट हो चुके हैं। ये थोड़ा गाढ़ा हो गया है, इस स्टेज पे ऐड कर दूँगी मैं इसके हिसाब से नमक और थोड़ा सा पानी। ज़रा गाढ़ा लग रहा था ना मेरे को, आ, क्योंकि सूजी जब फूलती है तो काफ़ी सारा पानी एब्जॉर्ब कर लेती है। यहाँ ऐड कर रही हूँ मैं थोड़ा सा हींग भी। आप चाहें तो कटा हुआ अदरक और किशमिश ऐड कर सकते हो अगर आपको आपके Dahi bade में पसंद आते हैं। मेरे बच्चों को दोनों ही चीज़ें बहुत बुरी तरह नापसंद हैं, इसलिए मैंने नहीं डाला। अप्पे पैन मैंने चढ़ा दिया है और जब सारी चीज़ें तैयार हों तो लास्ट में डालेंगे थोड़ा सा इनो इस मिक्सचर के अंदर। फटाफट इसको फेंटना शुरू करें, एकदम ही फ्रथी हो जाएगा आपका मिक्सचर। मैं दिखाती हूँ कितने सारे इसमें झाग बन जाएंगे, एकदम लाइट एरी फ्रथी हो चुका है और रेस्ट नहीं कराना है, इसलिए मैंने अप्पे पैन पहले ही चढ़ा दिया था। तुरंत फेंट करके और ये जो बैटर है ये डालिएगा अप्पे पैन के अंदर। मैं ये Dahi bade अप्पे पैन में इसलिए बना रही हूँ, एक तो इन सभी का साइज़ सेम रहेगा, बराबर रहेगा, दूसरा ऑयल कम लगेगा। बट अगर आप चाहते हैं तो जैसे ट्रेडिशनली बनते हैं ना Dahi bade तेल में फ्राई करके, वैसे भी आप बना सकते हैं। अप्पे पैन में जिस तरह आप नॉर्मली अप्पे बनाते हैं उसी तरह से हर एक कैविटी में थोड़ा ऑयल डाल करके कैविटीज़ को भर दीजिए बैटर से, फिर ढक्कन लगा के दो चार मिनट दोनों तरफ से दो दो तीन तीन चार चार मिनट जितना आपको पता चल ही जाएगा कि कुक हो गया है। बस दोनों तरफ से इसे अच्छा लाल लाल सेक लीजिए। सेंटर में थोड़ी ज़्यादा हीट आती है ना तो मिडल वाले अप्पे जल्दी जल्दी कलर ले लेते हैं, इसलिए मैं उनकी जो प्लेस है ना वो इंटरचेंज कर दूँगी साइड वालों के साथ, सो that सारे के सारे लगभग एक जैसे और एक ही टाइम में फ्राई हो जाएं, एक जैसा कलर सब पे आ जाए।
इंस्टेंट Dahi bade ब्रेड के भी बनते हैं। अगर आपको वो recipe चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं वो recipe भी आपके साथ शेयर कर दूंगी। वैसे तो Dahi bade हमेशा ही दाल से बनते हैं और उसका कोई मुकाबला नहीं है। ये जो मैं बना रही हूँ इंस्टेंट वाले, ये खाने में अच्छे लगते हैं बट पता चलता है कि ये दाल के नहीं है। टेस्ट में उन्नीस बीस का फ़र्क ज़रूर रहता है। बट अगर आपकी ज़ोर से क्रेविंग हो रही हो, गेस्ट आ गए हों जिन्हें आप अच्छा खिलाना चाहते हैं चाट वाट, या आपका ही एकदम से मन कर जाए कि आज मैंने Dahi bade खाने हैं, तो आप तुरंत से इस तरह बना सकते हो। बस आपकी चटनियाँ रेडी होनी चाहिए। दस पंद्रह मिनट में, जो सोकिंग का टाइम है वो हटाकर बोल रही हूँ मैं, तो दस मिनट में तो आपके सामने आपके Dahi bade की प्लेट तैयार भी हो जाएगी। ये देखें सारे अप्पे बहुत बढ़िया से हो चुके हैं, लगभग एक जैसे फ्राई। इनको मैं निकाल लूँगी पैन में से और अभी इसको ज़रा साइड ही रखेंगे, अभी ये गर्म है, इसे थोड़ी देर साइड में रखते हैं, आगे बताती हूँ क्या करना है। और यहाँ मेरे matar paneer को सीटी लग चुकी थी, इसका प्रेशर अपने आप चला गया है। मैंने ढक्कन खोला एंड लुक एट this, लग रहा है ना मज़ेदार, क्योंकि ये बहुत मज़ेदार बनता है। हमेशा ही मैं आ, कोशिश करती हूँ कि matar paneer जो है कुकर में बनाया जाए, क्योंकि बहुत बढ़िया लगता है। और matar paneer एक ऐसी recipe है जो बहुत स्पेशल होने के बावजूद भी एकदम सिंपल है। इसमें कोई काजू क्रीम ये सब कुछ नहीं जाता, सिर्फ प्याज टमाटर और भुनाई का सारा गेम है। बनाकर देखिएगा, ये recipe आपको अच्छी लगेगी। ब्लेंडिंग जार के अंदर डाला है मैंने थोड़ा सा दही, थोड़ा काला नमक और बिल्कुल थोड़ी सी चटनी, भुना ज़ीरा और नमक। मैं बना रही हूँ मसाला छाछ, आप इसमें ऊपर से थोड़ा अदरक और पुदीना भी डालिएगा तो ये बिल्कुल ही जैसा मसाला छाछ बाहर मिलता है वैसा तैयार हो जाएगा। थाली के लिए ब्रेड पोर्शन में आज बन रहा है lachcha paratha. तो मैंने यहाँ एक थोड़ा सा बड़ा बॉल ले लिया है और इसको रोल कर लेंगे थोड़ी लंबी रोटी की तरह। और इसके बाद इसकी अंदर वाली लेयर जो है यहाँ पर लगाएंगे घी। आप चाहें तो थोड़ा सा आटा भी डस्ट कर सकते हो, उससे और भी परतें खुली खुली आएंगी। और देखें किस तरह मैं स्लिट लगा रही हूँ। साइड तक पूरा नहीं काटना है, साइड साइड में थोड़ा सा रहने देना और बीच बीच में से इस तरह स्ट्राइप्स में इसको काट लीजिए। एंड then जैसे मैं फोल्ड कर रही हूँ ऐसे फोल्ड कर लीजिए। और ये इतना बढ़िया lachcha paratha बनता है ना, वैसे lachcha paratha है ना मैदा का बनता है, इसलिए उसकी परतें बहुत अच्छी खुलती भी हैं। बट ये मैं सादा रोटी वाला आटा लगाकर उसी से बना रही हूँ। आपका दिल चाहे तो इस तरह गेहूं के आटे से बनाइएगा, चाहे तो मैदा गूंद लीजिएगा, फिर वो बिल्कुल ही मार्केट वाला lachcha paratha आपका तैयार हो जाएगा। इसको बेल लीजिए जैसे रोटी बेलते हैं ना दोनों तरफ से, बट बहुत ज़ोर ज़ोर से बेलन मत चलाइएगा वरना परतें चिपक जाएंगी आपस में। हल्का हल्का बेलन चला के इसे फैला लीजिए। Lachcha paratha ज़रा थिक ही रहता है और इसे घी के साथ सेकिएगा, बहुत अच्छा टेस्ट और खुशबू आती है। दोनों तरफ से बढ़िया लाल लाल होने तक इसको हम सेक लेंगे।
तक पराठा सिक रहा है, एक बड़े से बर्तन में मैं डाल रही हूँ गुनगुना पानी और इसके अंदर ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा हींग। ये Dahi bade को असेंबल करने की तैयारी चल रही है। इस पानी के अंदर मैंने जो Dahi bade अभी मतलब जो वड़ाज तैयार कर लिया ना, वो सोक करने रख देंगे। ये ऑलरेडी बहुत सॉफ्ट है, इनको बहुत ज़्यादा सोकिंग की ज़रूरत नहीं है। आप बस गर्म पानी में डाल के रख दीजिए साइड में, पाँच मिनट बाद चेक कर लीजिएगा, आपको फील हो जाएगा कि वो सॉफ्ट हुए या अंदर अभी भी गांठ जैसी फील हो रही है। ये देखिए lachcha paratha हमारा कितने अच्छे इसमें स्पाइरल्स आए हैं, लच्छे भी अच्छे आए हैं, आगे खोल के दिखाती हूँ आपको। तो पराठा इज़ रेडी। और यहाँ पे वड़े देख लीजिए, हाथ से फील करके देखिएगा, अगर ये पूरे पिचकने जैसे आपको लग रहे हैं ना, प्रेस हो रहे हैं, तो बस रेडी हो गए हैं। तुरंत इनका पानी निकाल लीजिए, जैसे निकाल लीजिए जैसे Dahi bade का निकाल लेते हैं ना। अगर आपको लगे अंदर नॉट है तो वो नोड जब तक डिज़ोल्व ना हो जाए तब तक इसको आप पानी में छोड़ें। और दही के लिए मैंने अच्छे से फेंट लिया था दही, ऐड किया है इसमें थोड़ा सा सादा नमक और पानी। Dahi bade का जो दही रहता है ना वो बहुत थिक नहीं होता, चाट का दही थिक रहता है बट Dahi bade का ज़रा पतला ही रखा जाता है, बट अच्छे से फेंटा हुआ होना चाहिए और बहुत खट्टा नहीं होना चाहिए, फ्रेश दही होना चाहिए। चाहे तो ज़रा सा चीनी भी आप इसमें मिला सकते हो पीसा हुआ। Dahi bade के ऊपर डालिए दही अच्छे से, मीठी चटनी, इसकी recipe मैं पुराने किसी व्लॉग में आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। हरी चटनी, ज़रा सा काला नमक स्प्रिंकल करेंगे, भुना ज़ीरा ज़रा सा स्प्रिंकल कर दीजिए और कश्मीरी लाल मिर्ची का पाउडर मैंने स्प्रिंकल किया है। आप चाहें तो लाल मिर्ची का पाउडर भी स्प्रिंकल कर सकते हैं, बट ध्यान दीजिएगा उससे थोड़ा सा जो स्पाइस फैक्टर है वो बढ़ जाएगा। हमारी थाली सजा लेते हैं। तो थाली में रख दिया है मैंने सबसे पहले Dahi bade और इसके बाद ये भिंडी देखने में एकदम सिंपल है, बनाई भी सिंपली है, बट खाइएगा ये बहुत अच्छी लगती है। और इसके बाद हमारा Matar paneer, ये भी बहुत बढ़िया वाली recipe है। आप ये सभी recipe ट्राई करके देखना, आपको ज़रूर से अच्छी लगेंगी। ये है हमारा अचार मूली और प्याज का, जो मैंने recipe आपके साथ शेयर किया है। lachcha paratha इस तरह हाथों से थोड़ा सा तोड़ लीजिएगा। इस तरह सर्व करने में एक तो स्पेस कम लेता है और lachcha paratha इसी तरह सर्व किया जाता है, उसके लच्छे खुल जाते हैं। और जो हमारा Dahi vada है इसके ऊपर डालेंगे थोड़े से अनार के दाने। मैंने थोड़ा राइस भी कुक किया था। और यह है मसाला छाछ, जैसा मैं कह रही थी इसमें थोड़ा पुदीना और अदरक भी डालिएगा, आपको और भी अच्छा लगेगा, एकदम ही प्रॉपर मसाला छाछ हो जाएगी। मैंने पापड़ सेक लिया है माइक्रोवेव में। माइक्रोवेव में पंद्रह सेकेंड एक तरफ से और फिर जहाँ कच्चा रह गया है वो साइड घुमा के वापस से पंद्रह सेकेंड, फ्लिप करने की ज़रूरत नहीं है, पंद्रह पंद्रह सेकेंड दो बार में आप कीजिएगा तो आपका पापड़ माइक्रोवेव में रेडी हो जाएगा। और ये हो चुकी है बहुत ही सुंदर, tempting, flavoursome, very tasty and colourful guest thali तैयार, जो मैंने बनाई है मेरी फैमिली के लिए। आप बना सकते हैं आपके खुद के लिए, आपके लव्ड वंस के लिए या आपके बिलविड गेस्ट के लिए, बट ट्राई ज़रूर दीजिएगा, आपको ये पसंद आएगी। Thank you for watching guys, take care, bye bye.